नमस्कार दोस्तों, आज आपकी सेवा में मैं विलियम शेक्सपियर द्वारा रचित नाटक जूलियस सीजर का अध्ययन करने जा रहा हूँ। इस नाटक में क्या-क्या मुख्य बातें हैं उन सब के ऊपर हम लोग एक-एक करके विचार करेंगे। जब कभी भी अंग्रेजी साहित्य में विलियम शेक्सपियर की बात होती है तो निश्चित रूप से हम लोग उनके दुखांत नाटकों के विषय में ज़्यादा बातें करते हैं। Because William Shakespeare was known for his great five plays, five tragedies, पांच दुखांत नाटक उनके बहुत मशहूर हुए, जिनका पूरे विश्व के इतिहास में, विश्व के साहित्य इतिहास में महान जगह है। जिनमें सबसे पहला था जूलियस सीजर, उसके बाद Hamlet, Macbeth, King Lear, Antony and Cleopatra. तो जो दुखांत नाटक विलियम शेक्सपियर ने लिखा उनमें सबसे पहला था जूलियस सीजर। तो निश्चित रूप से जूलियस सीजर के विषय में आपके मन में जानने की इच्छा होगी। तो जूलियस सीजर एक नोबल खानदान में पैदा हुए थे रोम में। इस कहानी का, इस नाटक का सेटिंग क्या है? तो प्लेस है इसका रोम। रोम, रोम में इस नाटक की बात हुई। तो जूलियस सीजर एक रोमन है और रोमन होने के साथ साथ he was born in a noble family, और नोबल फैमिली में उनका जन्म था। मतलब हुआ कि अब हम लोग बात करेंगे साल की, तो वो साल था एक सौ दो B C, one hundred and two B C, before Christ, एक सौ दो साल बी सी, एक सौ दो बी सी में उनका जन्म हुआ। किनका जन्म? जूलियस सीजर का। कहाँ पर? रोम में। कैसे फैमिली में? तो नोबल फैमिली में। और आगे जाकर के वे महान योद्धा के रूप में मशहूर हुए। उन्होंने जो पहला कंपेन वार चलाया था, वार के लिए जो आगे निकले, लड़ने गए युद्ध, तो वो कब? तो वो 81 बीसी में, 81 बीसी में जूलियस सीजर ने पहला कैंपेन अपना स्टार्ट किया और सिविक क्राउन, सिविक क्राउन की उपाधि उनको मिली थी। किस बात के लिए? कि युद्ध में अपने एक सिपाही की जान उन्होंने अपनी जान पर खेल करके बचाई थी। तो अप-, अपने सहकर्मी सिपाही की जान बचाने के लिए सरकार के द्वारा उनको सिविक क्राउन की उपाधि से सम्मानित किया गया। तो अब तक हम लोगों ने देखा कि जूलियस सीजर रोम का एक जनरल था जो नोबल फैमिली में वहाँ पैदा हुआ था।
जिसका जन्म 102 बीसी में हुआ था और जो इक्यासी बीसी में पहली बार युद्ध करने गया था। इसके बाद हम लोग इस बात पर ध्यान देंगे कि कहानी कहाँ तक जाती है। तो कहानी जाती है पॉम्पी तक। Pompey, P O M P E Y, Pompey नाम का एक राजा था जो रोम का राजा था। उस पॉम्पी को, पॉम्पी महान को सीजर ने, JULIUS Caesar ने युद्ध में पराजित किया। पॉम्पी को पराजित करने के बाद रोम में एक विचित्र स्थिति पैदा हो गई। पॉम्पी हार गया, जो वहाँ का राजा था वह देश छोड़ के भाग गया। अब उसके बाद लोगों के मन में एक अनिर्णय की स्थिति हो गई, दुविधा पैदा हो गई कि JULIUS Caesar क्या करेगा, क्योंकि JULIUS Caesar राजा, राजा नहीं था। He was not the king, he was only a general, army का हेड कहिए उसको, योद्धा था वह। तो जब पॉम्पी की हत्या हुई तो जाहिर था कि पॉम्पी को हराने वाला, पराजित करने वाला व्यक्ति महान था, ताकतवर था। तो रोम की जनता JULIUS Caesar को महान समझने लगी, क्योंकि उसने पॉम्पी जैसे महान व्यक्ति को पराजित किया था। फिर भी एक समुदाय था रोम में जो इस बात से सशंकित था कि JULIUS Caesar अगर राजा बन जाए तो देश का भविष्य कैसा होगा। What will be the future of democracy in the country, उस देश में डेमोक्रेसी का फ्यूचर क्या होगा। तो डेमोक्रेट पार्टी का नेता कहिए, head of the Democrats was Cassius, C A double S I U S. Cassius नाम का आदमी था जो डेमोक्रेटिक पार्टी का नेता था। वह चाहता था कि JULIUS Caesar राजा नहीं बने, क्योंकि JULIUS Caesar के राजा बनने से उस जैसे डेमोक्रेट्स का भविष्य वहाँ समाप्त हो जाता। उसको इस बात का भय था कि वहाँ किंगशिप स्थापित हो जाएगा और JULIUS Caesar राजा हो जाएगा। इसके लिए उसने मार्कस ब्रूटस, मार्कस ब्रूटस नामक एक सीनेटर को अपनी पार्टी में मिलाने का फैसला किया। उसने सोचा कि अगर ब्रूटस उसकी पार्टी में मिल जाए तो सीजर से मुक्ति पाना आसान होगा। इसके लिए उसने ब्रूटस के कान भरने शुरू किए और उसको समझाया। और ब्रूटस एक अच्छा आदमी था, वह सीजर का बहुत करीबी था, लेकिन वह देश को सबसे ज़्यादा प्रेम करता था।
तो अंत में ब्रूटस भी सीजर के खिलाफ हो गया कैसियस के कान भरने के कारण, और अंत में इन लोगों ने मिल करके सीजर की हत्या की और बाद में एंटोनी नाम का आदमी आया और उसने सीजर की मौत का बदला लिया और इस प्रकार से सीजरिज्म वहाँ पे कायम हुआ, राजतंत्र वहाँ स्थापित हुआ और डेमोक्रेट्स की पराजय हुई। तो ये कहानी मैंने आपको शॉर्ट में बताया। अब इसको थोड़ा और आगे बढ़ के देखें तो ये कई अंकों में ये कहानी है, ठीक है। तो उसका जो प्रथम अंक है वह इस प्रकार है कि न्यायाधिकारियों, वहाँ जो न्यायाधिकारी कुछ लोग थे, तो पोम्पी को हराने के बाद JULIUS Caesar प्रसिद्ध हो गया था। वहाँ उस देश के लोग उस दिन उसका इंतज़ार कर रहे थे जिस दिन वो पोम्पी को हरा करके रोम में आया था और वहाँ के लोग स्वागत करने को तैयार थे। तो प्रथम दृश्य में नाटक की पृष्ठभूमिका स्पष्ट की गई है। जन भावना को इस दृष्टि से दूसरी ओर मोड़ने का प्रयत्न किया जाता है कि वे लोग उस सीजर का स्वागत करने के लिए एकत्रित हुए हैं जो उन पॉम्पी के पुत्रों को पराजित करके लौट रहा है जिसके वे लोग कभी अत्यधिक प्रशंसक रहे हैं। पॉम्पी के पुत्रों को सीजर ने पराजित किया, ठीक, पॉम्पी के पुत्रों को सीजर ने पराजित किया। वहाँ पर जो लोग हैं वे लोग न्यायाधिकारी हैं और लोग वहाँ पर आए हैं सीजर को देखने के लिए जिस सीजर ने पॉम्पी के पुत्रों को पराजित किया। तो अब क्या हुआ कि जो सीजर के विरोधी हैं उनमें ये दो हाकिम हैं, न्यायाधिकारी हैं, ये दोनों चाहते हैं कि लोग अपने अपने कामों में जाएं और सीजर की पूजा करने से बचें। उनमें थे फ्लेवस, फ्लेवस और मारुलस। ये दो न्यायाधिकारी थे जो लोगों को समझा रहे हैं कि आप यहाँ से जाइए, अपना अपना काम कीजिए, यहाँ देखने के लायक कुछ नहीं है, क्योंकि न्यायाधिकारी सीजर की उन्नति और लोकप्रियता को पसंद नहीं करते। अतः वह सीजर के स्वागतार्थ आयोजनों को विनष्ट कर हटा देते हैं। अतः प्रथम दृश्य एक ओर जहां जन भावना और अव्यक्त व्यवहारों को प्रदर्शित करता है, वहां दूसरी ओर यह भी स्पष्ट हो जाता है कि जनता का एक वर्ग सीजर की लोकप्रियता को पसंद नहीं करता।
कैसियस द्वारा सीजर के विरुद्ध ब्रूटस के कान भरना, यह एक प्रमुख घटना है इस कहानी में, इस नाटक में। द्वितीय दृश्य में भविष्यवक्ता स्पष्टतया घोषित करते हुए दिखाई देते हैं कि निश्चित रूप से सीजर के विरुद्ध कुछ अनहोनी घटने जा रही है। वह जन समूह में न जाने की चेतावनी देता है, जिसके बाद कैसियस ब्रूटस के कान भरता है कि वह सीजर के पतन के लिए किए जा रहे षड्यंत्र में शामिल हो जाए। कैसियस नहीं चाहता है कि सीजर वहाँ कंटिन्यू करे। ठीक है, पोम्पी के पुत्रों को हराया, वह आया, जनता उसको चाहती है, लेकिन अब कैसियस चाहता है कि रोम में उसकी सरकार बने, JULIUS Caesar की नहीं। ठीक है, उसके लिए ब्रूटस जैसे महान और सभ्य व्यक्ति, महान सभ्य एवं लोकप्रिय व्यक्ति का समर्थन लेना जरूरी था, वरना लोगों का विश्वास सीजर में से डिस्टर्ब नहीं होगा। लोग सीजर को पूजेंगे तो सीजर को मारना, रास्ते से हटाना असंभव होगा और वह रोम का राजा होगा और डेमोक्रेसी का भविष्य वहाँ पर अंधकारमय हो जाएगा। ठीक है, तो अपनी सामाजिक राजनीतिक चतुरता से कैसियस ब्रूटस को विश्वास में लेने में सफल हो जाता है कि सीजर वास्तव में भीरू और निर्बल है, क्योंकि रोम के लोग उसकी पूजा कर रहे हैं, अतः वह राष्ट्र के लिए अत्यंत खतरनाक साबित हो सकता है। वह यह कहकर ब्रूटस के मर्म को छूने का प्रयत्न करता है कि सीजर ब्रूटस से महान कैसे हो सकता है, चढ़ाता है उसको, पॉलिश करता है। वह ब्रूटस की देशभक्ति पर व्यंग करता है। अपने षड्यंत्र और योजना को कार्यान्वित करने के लिए वह ब्रूटस के घर में जाली पत्र आदि फिकवाता है कि ब्रूटस रोम की स्वतंत्रता की रक्षा करे। कैसियस द्वारा सीजर विरोधियों की संख्या में वृद्धि। तीसरे दृश्य का आरंभ केसाका, कैस्का और सिसरो की बातचीत से होता है। कैस्का और सिसरो ये आदमी हैं, ये दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं। कैस्का उन विलक्षणताओं का वर्णन करता है जिन्हें उसने देखा तथा अनुभव किया है। आकाश से अग्नि वर्षा हो रही है। गुलाम जिसका हाथ जलाना होता है वह तनिक भी नहीं जलता। राजधानी के निकट एक शेर घूम रहा है। अग्नि वर्षा में लोग गलियों में इधर उधर घूम रहे हैं। दोपहर में ही उल्लू चिल्लाते हुए से दिखाई दे रहे हैं। केस्का इसे स्पष्ट करते हुए कहता है कि वातावरण में असंभावित विलक्षणता विशेष संकेत करती है। जैसे ही सिसरो कहता है केस्का का कैसियस से मिलकर बिना झंझट उसकी बुद्धिमत्ता की प्रशंसा षड्यंत्र में शामिल हो जाता है।
मतलब ये अपशकुन वहाँ दिखाई दे रहे हैं, इल ओमेंस, अपशकुन हो रहा है, मतलब कुछ अनहोनी उस देश में होने वाली है। अनहोनी क्या होगी? तो ये डेमोक्रेट्स ये षड्यंत्र कर रहे हैं, ये कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं, ये कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं। They are conspiring against Caesar. Caesar के खिलाफ वहाँ षड्यंत्र हो रहा है कि उसको मार डालना है, क्योंकि वह लोकप्रिय है, वह इलेक्शन में हराया नहीं जा सकता है, तो उसे प्लानिंग करके, षड्यंत्र करके, धोखा से उसको मार डाला जाए। षड्यंत्र की पूरी तैयारी हो चुकी है। अभी है अंक दूसरा, दूसरा अंक, षड्यंत्रकारियों का निर्णयात्मक मिलन। आधी रात बीत चुकी थी। ब्रूटस जागा। वह अव्यवस्थित सा अपने गृह उद्यान में इधर-उधर घूमने लगा। जैसे जैसे वह अपनी क्रियात्मकता के विषय में सोचता, वैसे वैसे उस पर प्रबलता से स्पष्ट होने लगा कि सीजर वास्तव में रोम की जनता के लिए खतरनाक है। ब्रूटस ने कैसियस द्वारा खिड़की के रास्ते फेंकवाए वे पत्र भी प्राप्त कर लिए हैं जिनमें रोम की रक्षा के लिए उसका आह्वान किया गया था। लोगों से झूठा पत्र लिखवा करके कैसियस ने ब्रूटस के कमरे में फेंकवाया था ताकि ब्रूटस को लगे कि लोग, आम जनता JULIUS Caesar से रोम को बचाना चाहती है। ये कैसियस कितना बड़ा प्लानर है, मेन विलेन कहिए उसको। वही चाहता है कि सीजर का अंत हो। उसको देश प्रेम से मतलब नहीं है, उसको खुद की कुर्सी से मतलब है। लेकिन ब्रूटस कौन है? तो ब्रूटस देश प्रेमी है, वह रोम को प्यार करता है, यहाँ तक कि अपने अजीज JULIUS Caesar से भी ज़्यादा। ठीक है, इसी क्षण कैसियस के साथ साथ अन्य षड्यंत्रकारी वहां प्रवेश करते हैं। अब यह निर्णय होता है कि सीजर की हत्या कर दी जाए, अन्य किसी की नहीं। सीजर को सीनेट हाउस में ले जाने के लिए उसके घर पर सबके मिलने के समय का भी निर्णय कर लिया जाता है। कैलपुर्निया सीजर की पत्नी का नाम है। क्या नाम है? कैलपुर्निया। वो कौन है? सीजर की पत्नी, JULIUS Caesar की वाइफ। उसको बेटा बेटी नहीं है, वह बांझ औरत है, बैरन लेडी है। दुर्भाग्यपूर्ण सुबह को सीजर सीनेट में जाने के लिए तैयार होता है, परंतु उसकी पत्नी कैलपुर्निया उसे जाने से रोक लेती है और रात्रि में देखे गए दुस्वप्न को वर्णन करती है। उसने देखा कि उसके पति का बुत मूर्ति हजारों घावों के कारण रक्त से लथपथ है। कैलपुर्निया का सपना था, सपने में उसने देखा कि उसके पति सीजर का शरीर घावों से लथपथ है, रक्त से रक्त की धारा बह रही है। उस बहते हुए रक्त में आ आकर लोग अपने हाथ डुबो रहे हैं। अतः सीजर सीनेट में जाने का अपना इरादा बदल देता है। कैलपुर्निया उसको पैर पकड़ के कहती है कि आप डरने वाले किसी से नहीं हो, लेकिन मेरी खातिर आज आप प्लीज़ सीनेट मत जाइए, आज घर में ही रहिए, क्योंकि मैंने सपना देखा है, इससे मेरा जी घबरा रहा है, आज आपके ऊपर खतरा है। अतः सीजर सीनेट में जाने का अपना इरादा बदल देता है। तभी डेसियस ब्रूटस सीजर के घर में प्रवेश करता है। वह दुस्वप्न की पूरी व्याख्या अपने ही ढंग से सीजर के भाग्योदय के संदर्भ में करता है। ब्रूटस कहता है कि यदि वह आज नहीं गया तो जनता, वो ब्रूटस वो नहीं है जरा, यहाँ ब्रूटस की बात हो रही है, लेकिन यह है डेसियस ब्रूटस, और वह ब्रूटस जो महान है, जो सीजर के साथ षड्यंत्र में शामिल है, उसका नाम है मार्कस ब्रूटस। तो ये एक ही नाम है। आज जो यहाँ बुलाने आया है जूलियस सीजर को, वो है डेसियस ब्रूटस, और वो जो कैसियस के साथ मिलकर के प्लानिंग में शामिल हुआ था वो था मार्कस ब्रूटस। तो ये दोनों ब्रूटस अलग-अलग है। आज डेसिया, जूलियस सीजर के घर पर ये डेसियस ब्रूटस आया है उसको सीनेट ले जाने के लिए, जहाँ जूलियस सीजर अपनी पत्नी के आग्रह से घर में ही बैठा है, क्योंकि रात के सपने में उसकी पत्नी ने भयावह दृश्य देखे थे जो उसके पति जूलियस सीजर के खिलाफ था। और पहले से आकाशवाणी भी हो रही थी वहाँ पर, कहाँ पर? ये रोम में, कि Caesar beware of the Ides of March. Ides of March का मतलब होता है पंद्रह तारीख की रात। तो पंद्रह तारीख की रात में क्या होगा? मध्य मार्च का मतलब है मार्च के बीच में पंद्रह तारीख, और पंद्रह तारीख थर्टी फर्स्ट होता है मार्च में, तो थर्टी फर्स्ट का मतलब मिडिल, तो फिफ्टींथ एंड हाफ, तो पंद्रह तारीख की रात में का दिन का समय बहुत भयावह है। मतलब मार्च का जो मध्य का दिन होगा, मध्य मार्च, वह जूलियस सीजर के भविष्य के लिए बहुत ख़राब है। ये भविष्यवाणी आकाशवाणी पहले से हो रही थी, जिसे लोग भी सुनते थे। कैलपुर्निया ने भी कहा कि आपके लिए सीजर सही नहीं है, इसलिए प्लीज़ आज आप घर में ही रहिए। और उसकी यही बात को सुन करके सीजर घर में रहने को तैयार हुआ था, भले ही यह उसके स्वाभिमान और उसके स्वभाव के विपरीत था। तो जब डेसियस ब्रूटस आया और उसने बताया कि यह आपके भविष्य के लिए अच्छा दिन है, उसने सपने की व्याख्या सीजर के फेवर में की, तो सीजर आज भी सीनेट को जाने को तैयार हो गया। ठीक है, ब्रूटस कहता है कि यदि वह आज नहीं गया तो जनता ने उसे ताज पहनाने का निर्णय किया है वह हो सकता है कि बिल्कुल बदल जाए। अतः सीजर की महत्वाकांक्षा पूर्णतः जागृत हो जाती है और वह समस्त षड्यंत्रकारियों के साथ अपने दुर्भाग्यपूर्ण मार्ग पर बढ़ जाता है। बड़े नाटकीय ढंग से वातावरण की गंभीरता बनी रहती है। एंटनी का प्रवेश भी प्रभावशाली ढंग से महत्वपूर्ण है। मैत्रीपूर्ण चेतावनी। एक व्यग्र पत्नी षड्यंत्र का संकेत पाकर आर्टेमिडस सीजर को चेतावनी देता है। वह अपने आप को राजभवन के समीप तैनात कर लेता है ताकि वह सीजर को चेतावनी पत्र थमा सके। दूसरी ओर से ब्रूटस की पत्नी पोर्शिया घबराहट तथा व्यग्रता की स्थिति में अपने नौकर लूसियस को सीनेट हाउस भेजती है ताकि वह उसे जानकारी दे दे सके कि वहाँ क्या हो रहा है। प्रत्यागमन का सुबह। उस दुर्भाग्यपूर्ण सुबह को सीजर जैसे ही सीनेट हाउस में पहुंचता है, उसे भविष्यवक्ता द्वारा पुनः चेतावनी दी जाती है। उसी क्षण आर्टेमिडियस भीड़ को ढकेलता हुआ अपना चेतावनी पत्र सीजर को देने के लिए पास आता है। वह कहता है, पहले इसे पढ़ो, इसका संबंध सीजर के निकट भविष्य से है। किंतु उसके शब्द सीजर के गर्व को जागृत कर देते हैं और वह उत्तर देता है कि क्या होगा देखा जाएगा। जैसे कि पूर्व निर्धारित था, मेटिलस सिम्बर अपने भाई के निष्कासन की आज्ञा रद्द करवाने के लिए अर्जी पेश करता है। सीजर फटकारते हुए प्रार्थना को ठुकरा देता है। बाकी षड्यंत्रकारी भी पुनर्विचार के लिए अनुरोध करते हैं और उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं। पीठ की तरफ से सीजर की गर्दन पर पहला वार केस्का द्वारा किया जाता है। शेष षड्यंत्रकारी भी उसी का अनुसरण करते हैं और सीजर के भाग्य का अंतिम निर्णायक आक्रमण ब्रूटस द्वारा किया जाता है, मार्कस ब्रूटस। सीजर मरकर पोम्पी के पांवों में गिर जाता है। पोम्पी का स्टेचू वहां पर खड़ा था, उसी स्टेचू के पांवों पर वह गिर गया सीजर। अपने छुरे ऊपर उठाकर षड्यंत्रकारी घोषित करते हैं कि स्वतंत्रता का शत्रु समाप्त हो गया और स्वाधीनता प्राप्त कर ली गई है। क्योंकि सीनेटर अत्यधिक संदेहास्पद स्थिति में थे, अतः सभी अपने कृत्य को नैतिक सिद्ध करने का प्रयत्न करते हैं। वे लोग मन को यह कहकर आश्वस्त करते हैं कि आने वाली पीढ़ियां उनके कार्यों की प्रशंसा करेंगी। सीजर के रक्त में हाथ डुबोकर वे लोग जनता का सामना करने के लिए प्रस्तुत हो जाते हैं। तभी एंटोनी दृश्य पर उपस्थित हो उनकी स्थिति को और भी संदेहास्पद बना देता है। सीजर के अंतिम संस्कार के अवसर पर एंटोनी द्वारा भाषण याचना। सीजर के मृतक शरीर को देखकर एंटोनी अत्यधिक भावुक तथा शोकाकुल होकर उससे कहता है कि वे लोग उसकी भी हत्या कर डालें।
ब्रूटस यह कहकर अपने कृत्य का समर्थन करने का प्रयत्न करता है कि वे लोग हत्यारे नहीं बल्कि मुक्तिदाता हैं। स्थिति को भांप कर एंटोनी उससे समझौते का रुख अपना लेता है। साथ ही यह याचना करता है सीजर के अंतिम संस्कार के अवसर पर उसे बोलने की आज्ञा दी जाए। हालाँकि कैसियस इसका विरोध प्रकट करता है, किंतु ब्रूटस उसे उसी मंच से उसके बाद बोलने की बात मान लेता है। अकेला रह जाने पर एंटोनी मृत्यु की घोषणा करता है और सीजर के शत्रुओं की भी घोषणा करता है कि घोषणा करता है कि सीजर के सारे शत्रुओं को मार डालेगा, वह बदला लेगा। तभी एक संदेशवाहक आकर सूचना देता है कि ऑक्टोवियस सीजर, सीजर का भतीजा वहां आ गया है। सीजर के अंतिम संस्कार के समय ब्रूटस का भाषण। सीजर पर दोषारोपण करते हुए अपने कृत्य का ब्रूटस यह कहकर समर्थन करने का प्रयत्न करता है कि सीजर अत्यधिक महत्वाकांक्षी था, अतः उसकी महत्वाकांक्षाओं के चंगुल से जनता तथा रोम की मुक्ति के लिए उस, उसकी मृत्यु अनिवार्य थी। ब्रूटस ने साबित किया कि सीजर अपने भाषण में सीजर महत्वाकांक्षी था, इसलिए उसकी मौत जरूरी थी for the safety of Rome and future of democracy. अतः आंशिक रूप से वह लोगों को संतुष्ट कर देता है और अनुरोध करता है कि वे लोग एंटनी की बात भी सुनें, क्योंकि उसे षड्यंत्रकारियों ने भाषण करने की आज्ञा प्रदान की थी। एंटोनी मार्क, मार्क एंटोनी पूरा नाम, वह JULIUS Caesar का पक्का समर्थक था और वह उसकी मौत से दुखी था और मारने वालों से बदला लेना चाहता था। बड़ी सावधानी से एंटोनी अपना भाषण आरंभ करता है और दक्षता से धीरे-धीरे जनता के समक्ष अपना मामला प्रस्तुत करता है। फिर धीरे-धीरे एक-एक कदम आगे बढ़कर वह षड्यंत्रकारियों द्वारा सीजर पर किए गए मुख्य दोषारोपण की की कि वह अत्यधिक महत्वाकांक्षी हो गया था, एम्बिशस हो गया था, विरोध करता है, क्योंकि षड्यंत्रकारियों ने उसकी हत्या का यही प्रमुख कारण बताया है। अपनी बात और भावना के स्पष्टीकरण के लिए वह अनेक तर्क और प्रमाण प्रस्तुत करता है। सीजर किसी भी रूप में महत्वाकांक्षी नहीं था। साथ ही यह भी कहता जाता है कि ब्रूटस तथा उसके साथी वास्तव में सम्मानित व्यक्ति हैं सीजर की अंतिम इच्छा प्रकट करने से पहले वह सीजर का घायल शरीर बड़ी तत्परता और दक्षता से जनता के समक्ष एक राजनेता के रूप में प्रदर्शित करता है और जनता की भावनाओं को जगाता है, ताकि वह जन भावना में करुणा को उभार सके। वह जनता को बड़े नपे तुले शब्द में क्रांति के लिए भड़काता है। जनता षड्यंत्रकारियों को उनके हवाले कर देने की मांग करती है। एंटोनी को सूचित किया जाता है कि ब्रूटस और कैसियस पागलों के समान रोम के दरवाजों से निकल गए। अगले संक्षिप्त दृश्य में भीड़ भावना को पुनः आलेखन किया जाता है। उस भीड़ में, दृश्य में भीड़ कवि सिन्ना को षड्यंत्रकारी सिन्ना समझकर मार डालती है। भीड़ को आंखें नहीं होती, भीड़ तो अंधी होती है, तो उसने कवि सिन्ना को षड्यंत्रकारी सिन्ना समझकर मार डालती है। षड्यंत्र का पतन, अंक चार। ठीक है, तो चौथा अंक है सीजर के वध के पश्चात रोम का प्रशासन एंटोनी, ऑक्टोवियस तथा लेपिडस के हाथ आ गया। उन्होंने तीन व्यक्तियों का एक बोर्ड बनाया। उन्होंने षड्यंत्रकारियों के पक्षपातियों की सूची तैयार की और उनके विरुद्ध निर्णायक कदम उठाया। उन्होंने ब्रूटस और कैसियस की सामूहिक शक्ति को ध्वस्त करने से संबंधित साधनों पर भी विचार किया। कैसियस तथा ब्रूटस के दबाव की आत्मस्वीकृति, इसे दुर्भाग्य ही कहा जाएगा कि ब्रूटस तथा कैसियस के चरित्र सीधे पारस्परिक विरोधी थे। उनकी आदर्शों तथा प्रेरणा स्रोत ने उनमें एक बहुत बड़ा विरोधाभास सा खड़ा कर दिया। ब्रूटस को कैसियस के विरुद्ध कुछ गलतियां करने के कारण शिकायत थी। उसने अनुभव किया कि कैसियस उसके प्रति उदासीन सा रहने लगा। इसी प्रकार की शिकायत कैसियस को भी थी कि ब्रूटस ने ल्यूसियस के मामले को गलत ढंग से हथियाया है। कैसियस और ब्रूटस अब झगड़ने लगे। ब्रूटस ने लूसियस पैला द्वारा रिश्वत लेने के कार्य का विरोध किया। हालांकि कैसियस का सिफारिशी पत्र भी उसके पास था, फिर भी ब्रूटस ने विरोध किया। मिलने पर कैसियस ब्रूटस से कहता है कि युद्ध जैसी आपातकालीन स्थिति में ऐसी बातों की ओर ध्यान नहीं देना चाहिए। ब्रूटस अपने आप को भ्रष्टाचार और पक्षपात समर्थन की स्थिति में नहीं पाता देख क्रोधित हो जाता है। क्रोधावेश में ब्रूटस कैसियस पर दोषारोपण करता है कि रिश्वत की अस्वीकृति पर सैनिकों को वेतन देने का प्रश्न उठाता है। गर्मा गर्मी हो जाती है, किंतु शराब नौशी की धुन में उनमें समझौता हो जाता है।
ब्रूटस अनुचित संभाषण के लिए पश्चाताप करता है और बताता है कि इसका कारण उसकी पत्नी की दुखद मृत्यु है। उसकी पत्नी थी पोर्सिया, उसने आत्महत्या कर ली थी। आगामी युद्ध योजना पर विचार करते हैं सब। कैल्शियम कै, कैसियस कहता है कि उन्हें अपने स्थान पर ही रहकर शत्रुओं की गतिविधियों का निरीक्षण करना चाहिए, परंतु ब्रूटस कहता है कि उन्हें शत्रुओं को पीछे ढकेलने के लिए फिलिपाई में मोर्चा जमाना चाहिए। प्रस्ताव में सहमत न होते हुए भी कटुता की पुनरावृत्ति को रोकने की भावना से कैसियस को ब्रूटस के विचार का समर्थन करना पड़ता है। कैसियस स्वार्थी था, वह अपने लिए कुर्सी की बात करता था। ब्रूटस व्यक्तिगत स्वार्थ के पीछे नहीं था, वह देशप्रेमी था। वह रोम के हित के लिए सीजर की हत्या में शामिल हुआ था और इस मुद्दे पर कैसियस और ब्रूटस दोनों एक दूसरे के खिलाफ थे। सीजर का भूत ब्रूटस से मिलता है। अकेला रह जाने पर ब्रूटस अपने गाउन की जेब से पुस्तक निकालकर उस स्थान से पढ़ना आरंभ कर देता है जहां से उसने उसे पिछली रात पढ़ना बंद किया था। तभी सीजर का भूत उसे चेतावनी देने आकर उपस्थित होता है कि वह फिलिपाई में उसे फिर मिलेगा। कुछ क्षण घबराहट अनुभव करने के पश्चात ब्रूटस पुनः स्वस्थ होकर भूत से प्रश्न करता है कि उसे कुछ भी उत्तर नहीं मिलता। उसके बाद ब्रूटस अपने नौकर को बुलाकर उसे कैसियस के पास यह याद दिलाने के लिए भेजता है कि उन्हें शत्रुओं का सामना करने के लिए बहुत सुबह ही चल देना चाहिए। अब पांचवा अंक इस नाटक का। फिलिपाई के युद्ध क्षेत्र में विरोधी सेनाएं आमने सामने आ डटी। ब्रूटस तथा कैसियस एक तरफ थे, जबकि एंटनी तथा ऑक्टेवियस सीजर दूसरी तरफ। आमने सामने खड़े दोनों पक्ष एक दूसरे के प्रति गाली गलौज करते हैं, अनेक प्रकार के धिक्कारपूर्ण शब्द कहे सुने जाते हैं। उसके पश्चात अपने अपने पक्षों में आकर आक्रमण के लिए दोनों पक्ष संबद्ध हो जाते हैं। ब्रूटस तथा कैसियस यह कहकर विदा होता है कि पराजय की स्थिति में शत्रु पक्ष के हाथ पड़ने के स्थान पर वे दोनों आत्महत्या करना उचित समझेंगे। ब्रूटस कुछ पहले ही युद्ध का आदेश दे देता है, अतः उसका पक्ष जीतता हुआ दिखाई देता है। ब्रूटस की पहल का पहले पहल अच्छा ही परिणाम निकलता है। उसके सैनिक विरोधियों को पूरी शक्ति से काफ़ी पीछे धकेलने में सफल हो जाते हैं। ब्रूटस के सैनिक अपनी विजय के उल्लास में कैसियस की सेनाओं का साथ नहीं दे पाते।
कैसियस की सेनाओं का साथ नहीं दे पाता, जिसे एंटोनी के हाथों जल्दी ही पीछे हटना पड़ता है। कैसियस अपने एक विश्वस्त सैनिक को ब्रूटस की स्थिति जानने के लिए भेजता है। वह अपने दास पिंडारस को भी आदेश देता है कि वह टिटिनस की सेनाओं की स्थिति की जानकारी प्राप्त करे। ब्रूटस द्वारा विजय सेना एक दस्ते को दिखाकर पिंडारस को शत्रुओं की सेना का भ्रम हो जाता है और यह समाचार देता है कि टिटिनस पकड़ा गया और पराजित कर दिया गया है। कैसियस अब देखिए क्या करता है। तभी कैसियस देखता है कि सभी लोग उसे घेर रहे हैं। पिंडारस को बुलाकर कहता है कि वह उसकी तलवार को पकड़ ले। तलवार को पकड़ने के लिए कहा पिंडारस को कैसियस ने अपनी हार उसके सामने खड़ी थी। उसके पकड़ने पर कैसियस अपना कलेजा उस पर रख देता है और तलवार को अपने कलेजे में घुसेड़ लेता है, यह कहते हुए कि सीजर, तुमने उसी तलवार से प्रतिरोध चुका लिया जिसके साथ तुम्हारी हत्या की गई थी। कैसियस मर जाता है। वापसी पर टिटिनस कैसियस को मृतक पाकर तलवार पर गिरकर खुद भी समाप्त हो जाता है। मैसेलस ब्रूटस को उसी स्थान पर ले जाता है और वे लोग उस गलती की बात करते हैं जिसके कारण उन्हें आत्महत्या करनी पड़ी। फिर भी ब्रूटस पुनः युद्ध करता है, किंतु बुरी तरह पराजित कर दिया जाता है। वह रण क्षेत्र से भाग जाता है और उसका ऑफिसर ल्यूसियस अपने आप को ब्रूटस घोषित कर देता है। उसे गिरफ्तार करके एंटनी के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है, जो कि वास्तविकता को पहचान लेता है क्योंकि वह ब्रूटस को पहचानता है। ब्रूटस के सैनिक अधिक अत्यधिक अव्यवस्थित तथा संदेहास्पद स्थिति में पड़ जाते हैं। ब्रूटस शत्रुओं के हाथों नहीं पड़ना चाहता। ब्रूटस अपने सैनिकों को एक ओर ले जाकर कहता है कि वे लोग अपने प्रिय नेता की हत्या कर दें, यानी उसकी हत्या कर दें। ब्रूटस स्ट्रेडो को कुछ दूरी पर तलवार पकड़ा कर खड़ा करता है, स्वयं भागकर उस तलवार से टकराता है और यह शब्द बुदबुदाते हुए मर जाता है, सीजर अभी भी जीवित है, मैंने तुम्हें अनिच्छा से ही मारा था। तत्पश्चात एंटोनी तथा ऑक्टेवियस दृश्य में उपस्थित होकर आपस में निर्णय करते हैं कि ब्रूटस का अंतिम संस्कार उसकी महानता के अनुरूप ही किया जाना चाहिए। तो मेरे दोस्तों, ये जूलियस सीजर नामक नाटक ये पहली बार पब्लिश्ड हुआ था 1623 ईस्वी में और पहली बार इसको प्ले किया गया था उसके बहुत पहले 1601 में ही।
1601 में पहली बार इसको खेला गया था, उस समय पब्लिश नहीं था और उसके बाद पब्लिकेशन इसका हुआ पहली बार 1623 में। और तब से ये ट्रेजेडी की दुनिया में ये शेक्सपियर का जो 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 ट्रेजिक वर्ल्ड है उसमें ये पहली कृति है जूलियस सीजर, जो बहुत ही उत्तम और अपनी नाटकीयता के लिए और जोरदार डायलॉग्स के लिए मशहूर है। तो उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा। फिर इसके बाद कुछ और वीडियो आपके समक्ष आएगा जो जूलियस सीजर के बाद विलियम शेक्सपियर के और जो प्लेज हैं उनके ऊपर होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अपना कमेंट भी करेंगे, क्या आपको इससे फ़ायदा हुआ? अगर हुआ तो कमेंट करेंगे। Thank you for viewing, have a nice day.